जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे वीवो प्रो कबड्डी का जो कल पहला मुकाबला खेला जाएगा bengal warriors vs UP Yoddha के बीच में। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी Fantasy टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, आप इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करूँ विनिंग परसेंटेज को लेकर, तो मुझे लगता है यूपी योद्धा की टीम फेवरेट होंगी और इसके विनिंग चांसेस आपको दिखेंगे तकरीबन 70% के आसपास। बात करूँ बंगाल वॉरियर्स को लेके तो इसके विनिंग चांसेस आपको यहाँ पे 30% के आसपास देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इस मैच में मुझे लगता है कि आपके लिए सबसे बड़े तगड़े और डिफरेंशियल कैप्टन वीसी के जो पिक बनेंगे वो बन जाएंगे यहाँ से प्रदीप नरवाल। वो क्यों, जब मैं मैट पे जाऊंगा बताऊंगा आप लोग को, सारा कुछ डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा। आइए देखते हैं फिलहाल दोनों टीम पॉइंट्स टेबल में कहाँ पे विराजमान है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा यूपी योद्धा की जो टीम है वो आपको दिखेंगे कहाँ पे ग्यारहवें पोजीशन पे, 10 में से 4 जीत 5 हार और एक इनका जो है वो रहा है टाई। अब बात करूँ यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स को लेकर, वो आपको दिखेंगे 8वें पोजीशन पे, 10 में से 5 जीत 4 हार और इनका एक टाई रहा है। अगर मैं बात करूँ दोनों टीम के लास्ट मैचेस को लेके, तो बंगाल वॉरियर्स की जो टीम है वो अपना लास्ट मुकाबला खेल कर रहे गुजरात जायंट्स के साथ, जहां पे क्लोज मैच में इनको विन हाथ लगा था, जहां पे मनिंदर सिंह टोटल 25 रेड किए थे, जहां पे इनको 16 सक्सेसफुल रेड था, 3 अनसक्सेसफुल, 6 एम्प्टी रेड, टोटल पॉइंट्स मिला था 20, 12 टच पॉइंट और 8 बोनस पॉइंट मिला था। बात करूँ टैकल में तो बिल्कुल के टैकल में एक्टिव नहीं रहते हैं। फिर अगर नीचे बात कर ले आपको दिख जाएंगे वैभव गर्जे, जो कि आपको राइट कवर पे खेलते दिखेंगे। टोटल इन्होंने 9 टैकल अटेम्प्ट किया, 2 सक्सेसफुल 7 अनसक्सेसफुल, रेडिंग तो ये करते ही नहीं है। फिर दोस्तों नीचे आपको देखने को मिलेंगे बालाजी डी, टोटल इन्होंने 4 टैकल अटेम्प्ट किया, 1 सक्सेसफुल 3 अनसक्सेसफुल था इनका। फिर बात करें दीपक निवास हुड्डा को लेके, टोटल इन्होंने 9 रेड्स किए थे, 3 सक्सेसफुल 3 अनसक्सेसफुल 3 एम्प्टी रेड, टोटल पॉइंट मिला 7, 3 टच पॉइंट 2 बोनस पॉइंट और यहाँ पे 2 दफा मीन्स 3 दफा इन्होंने टैकल अटेम्प्ट किया था, 2 सक्सेसफुल इनका रहा था। श्रीकांत यादव को लेकर बात कर लूँ, टोटल इन्होंने 6 रेड किए थे, 4 सक्सेसफुल 1 अनसक्सेसफुल 1 एम्प्टी रेड और यहाँ पे एक दफा उन्होंने टैकल भी किया था, जहाँ पे इनको कामयाबी भी हाथ लगा था। टोटल पॉइंट मिला था 4, 3 टच पॉइंट और 1 टैकल पॉइंट। नीचे दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे शुभम शिंदे, जो कि आपको राइट कॉर्नर खेलते दिखेंगे। टोटल इन्होंने 4 दफा टैकल अटेम्प्ट किया, 1 सक्सेसफुल 3 अनसक्सेसफुल और ये रेडिंग करते नहीं है। फिर नीचे बात कर लूँ तो यहाँ पे आपको दिखेंगे गिरीश मारुति एर्नक, टोटल इन्होंने 7 टैकल अटेम्प्ट किया, 4 सक्सेसफुल 3 अनसक्सेसफुल। अब इससे नीचे बात करें सब्स्टिट्यूट में आपको दिखेंगे आकाश पिकल मुंडे, शक्तिवल आर, इनको लेके बात करूँ तो इन्होंने टोटल 1 टैकल अटेम्प्ट किया, लेकिन दोस्तों वहां पे कामयाबी हाथ नहीं लगा, ये आपको राइट कॉर्नर पे खेलते दिखेंगे। फिर आपको दिखेंगे अमित सोनन, इनका पोजीशन रहता है लेफ्ट कॉर्नर, लेकिन दोस्तों फिलहाल लेफ्ट कॉर्नर में कौन है, गिरीश मारुति एर्नक, उनको रिप्लेस किया ही नहीं जा सकता।
असलम थाम्बी दिखेंगे, मनोज गौड़ा आपको दिख जाएंगे राइट रेडर, जिन्होंने एक रेड किया था और सॉरी एक रेड नहीं किया था, एक टैकल अटेम्प्ट किया था, लेकिन वहाँ पे अनसक्सेसफुल रहे थे। प्रशांत कुमार और प्रवीण सतपाल आपको दिख जाएंगे। बात करूँ यूपी योद्धा का लास्ट मैच, तो वो खेल का पुनेरी पलटन के साथ, जहाँ पे प्रदीप नरवाल बारह रेड किए थे, पांच सक्सेसफुल, पांच अनसक्सेसफुल, दो एम्प्टी रेड, टोटल इनको पॉइंट्स मिलता सात, दो टच पॉइंट और पांच बोनस पॉइंट। उसके नीचे बात कर लूँ आशु सिंह आपको दिखेंगे, टोटल इन्होंने चार टैकल अटेम्प्ट किया था, दो सक्सेसफुल, दो अनसक्सेसफुल और दो दफा रेडिंग करने गए थे, वो इंपटी रेड किए हुए थे। फिर आपको दिखेंगे शुभम कुमार, जो कि पिछले मैच में कुछ खास प्रदर्शन कर नहीं पाए थे, मुझे नहीं लगता कि ये मैच में भी कुछ करेंगे ये, और इनके जगह मुझे लगता है कि टीम गुरदीप को फिर से मौका देने वाली है। फिर दोस्तों यहाँ पे आपको दिख जाएंगे ये गुरदीप जो आपको दिख रहा है, ये I think जो है यूपी योद्धा का सेकंड लास्ट मैच है क्या, क्योंकि लास्ट मैच में तो, तो स्टार्टिंग सेवन में यहाँ पे थे ही नहीं गुरदीप। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आइए, Haryana Steelers versus UP Yoddha का मुकाबला। यहाँ पे प्रदीप नरवाल टोटल रेड किए थे अठारह, जहाँ पे छः सक्सेसफुल, सात अनसक्सेसफुल, पाँच empty raid. Total tackle इन्होंने एक किया था लेकिन वो अनसक्सेसफुल रहे थे। टोटल पॉइंट छः था इनका, छः टच पॉइंट था, बोनस पॉइंट और टैकल पॉइंट इनका कुछ भी नहीं था। नीचे आपको दिखेंगे आशु कुमार, आशु सिंह राइट कवर पे पांच टैकल किए थे, दो सक्सेसफुल, तीन अनसक्सेसफुल। फिर आपको दिखेंगे शुभम, जो आपको दिखेंगे लेफ्ट कवर खेलते हुए एक टैकल किए थे लेकिन वहां पे कामयाबी हाथ नहीं लगा था। फिर आपको दिखेंगे सुरेंद्र गिल, टोटल रेड किए थे पंद्रह और आठ सक्सेसफुल, दो अनसक्सेसफुल, पांच एम्प्टी रेड, टोटल पॉइंट्स मिला था पंद्रह, दस टच पॉइंट, तीन बोनस पॉइंट और दो टैकल पॉइंट। टैकल में दो दफा अटेम्प्ट किए, दोनों का दोनों इन्होंने सही कर दिया था टैकल। फिर आपको दिखेंगे रोहित तोमर लेफ्ट रेडर, जिन्होंने नौ रेड किए थे, तीन सक्सेसफुल, छह एम्प्टी रेड। टैकल में बात करूँ तो छह दफा एक्टिव रहे थे, एक सक्सेसफुल, पांच अनसक्सेसफुल, टोटल पॉइंट मिला था तीन, दो बोनस पॉइंट, एक टैकल पॉइंट। फिर नीचे आपको दिखेंगे नीतीश कुमार, जो कि आपको दिखेंगे राइट कॉर्नर खेलते हुए, और मैं बता दूं कि ये कैप्टनसी छोड़ दिया, कैप्टनसी अब प्रदीप नरवाल कर रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे उन्होंने टोटल चार टैकल अटेम्प्ट किया था, दो सक्सेसफुल और दो अनसक्सेसफुल था इनका। फिर आपको दिखेंगे सुमित, जो कि आपको दिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर खेलते हुए, टोटल इन्होंने सात टैकल अटेम्प्ट किया, तीन सक्सेसफुल और चार अनसक्सेसफुल। बात करूं सब्स्टिट्यूट में तो वहां पे आपको दिख जाएंगे जयदीप, अनिल कुमार रतन के, नितिन पवार बाबू एम, नितिन तोमर, अबूजर मेघानी। अब देखने वाली बात होगी कि अगले मैच में गुरदीप का नाम सब्स्टिट्यूट में या फिर स्टार्टिंग सेवन में होता है या नहीं होता है। अब दोस्तों आते हैं मैच पे, जानते हैं कौन सा रेडर कौन सा डिफेंडर आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में रहने वाले हैं। सबसे पहले हम बात कर लेंगे यूपी योद्धा के जो रेडर होंगे, कौन मेन रेडर होंगे। यहाँ से आपको दिख जाएंगे सुरेंद्र गिल या फिर दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेंगे प्रदीप नरवाल। मुझे लगता है इस मैच में Pradeep Narwal as a main raider आपको खेलते नजर आ जाएंगे। रीजन क्या है कि प्रदीप आपको दिखेंगे लेफ्ट रेडिंग करते हुए, सामने होंगे यहाँ पे शिंदे और यहाँ पे दोस्तों होगा बालाजी डी। अगर इस टीम का कोई कमजोर कड़ी है तो बालाजी डी है, और यहाँ पे प्रदीप नरवाल के पास मौका होगा अच्छा खासा पॉइंट लेके आने का। सुरेंद्र गिल को पॉइंट लाने में दिक्कतें हो सकती है। रीजन क्या है कि यहाँ पे होंगे गिरीश मारुति अडनक और राइट कवर पे आपको दिख जाएंगे वैभव गर्जे, दोनों फॉर्म में, और शिंदे को भी आप फॉर्म में इंक्लूड कर सकते हो। तो यहाँ से थोड़ा बहुत दिक्कतें होंगी सुरेंद्र गिल को पॉइंट्स लेके आने में। अब तीसरे रेडर को लेकर बात कर लूँ, रोहित तोमर दिखेंगे जो कि एक लेफ्ट रेडर है, उनका भी सेम सामना होगा। यहाँ पे किससे होगा, शिंदे से। फिर यहाँ पे होगा आपको दिख जाएंगे बालाजी डी, फिर दोस्तों आपको यहाँ पे दिख जाएंगे गिरीश मारुति अर्नक। अब बात करूं यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स के रेडर को लेके, तो बंगाल के जो मेन रेडर होंगे ना वो दोस्तों रहने वाले हैं यहाँ पे मनिंदर सिंह, जो कि तकरीबन 50% रेड डालते आपको नजर आ जाएंगे। राइट रेडर है, सामने होगा किससे, सुमित से। फिर दोस्तों यहाँ पे राइट कवर पे रहने वाले हैं आपको दिख जाएंगे यहाँ पे आशु सिंह, और दोस्तों राइट कॉर्नर पे आपको दिख जाएंगे नीतीश कुमार। तो जैसे मैं कहता हूँ कि मोहम्मद रिजा सादलू, नीतीश नीरज कुमार और सुनील जो पटना के आपको डिफेंडर दिखेंगे, उनको बीट करना बेहद ही मुश्किल होता है। तो मैं सेम चीज़ यहाँ पे यूज करूंगा। इस टीम का जो मजबूत कड़ी है वो आपको दिखेंगे सुमित, आशु और नीतीश, तीनों किसको टैकल करेंगे, महेंद्र को, मनिंदर को। दोस्तों मनिंदर को लिए पॉइंट्स निकालना कतई इस मैच में आसान नहीं रहेगा, ध्यान रखिएगा। दो रेडर मनिंदर और सुरेंद्र गिल, दोनों के लिए इस मैच में पॉइंट्स निकालना उतना आसान नहीं रहने वाला है। कबड्डी है दोस्तों, चल पड़ी तो एक ही रेड में पाँच छः मार के आ जाएंगे। उसके बाद बात करूं दूसरे तीसरे रेडर को लेकर, तो आपको दिखेंगे यहाँ पे कौन, वही नाम दोस्तों, कौन दिखने वाले यहाँ पे, श्रीकांत यादव, और आपको दिखेंगे यहाँ पे दीपक निवास हुड्डा। दीपक निवास हुड्डा, श्रीकांत यादव लेफ्ट रेडर है, सामने कौन होंगे यहाँ पे आपको दिखेंगे नीतीश। यहाँ पे देखने वाली बात होगी गुरदीप खेलते हैं कि नहीं खेलते, नहीं खेलते हैं तो आपके लिए शुभम कुमार भी इस मैच में डिसेंट पिक बन सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे दिख जाएंगे सुमित सांगवान। अब दोस्तों बात करें अपनी Fantasy टीम को लेकर, तो मैंने रेडर में यहाँ पे मनिंदर, सुरेंद्र और प्रदीप तीनों को अपनी टीम में लिया हुआ है। दोस्तों बात करूँ इसके अलावा तो आप लोगों के पास जो ऑप्शन है वो श्रीकांत यादव का है मिनी जीएल और जीएल में। अब दोस्तों आइए ऑलराउंडर से बात कर लूँ। आशीष सिंह को मुझे लेने का बिल्कुल मन कर रहा है दोस्तों। मेरी टीम में आशु सिंह फिट भी बैठना चाहिए था, लेकिन मेरे पास अभी क्रेडिट बचा नहीं है। तो क्रेडिट सेव करते हुए मुझे अगर किसी प्लेयर को लेना पड़ रहा है तो उसका नाम है गुरदीप या फिर रोहित तोमार। इस दोनों में से मैं किसी एक को लेके जाऊंगा। अब मान लो कि Rohit Tomar as a starting seven में खेलता है तो मैं रोहित तोमर को ले लूंगा। अगर गुरदीप स्टार्टिंग सेवन में खेलता है तो मैं उसको लेके चला जाऊंगा। इस दोनों में से कोई ना कोई आपको स्टार्टिंग सेवन में जरूर दिखेगा। अगर आप किसी ऐसे ऐप पे खेल रहे हो जहां पे आपके पास क्रेडिट बचेगा तो आप आंख बंद करके आशु सिंह को ले लेना। बात करूँ यहाँ पे डिफेंडर में तो मैंने सुमित को लिया है, फिर मैंने दोस्तों नितेश को लिया है। सामने वाले टीम में आपको अच्छे खासे दिखेंगे लेफ्ट रेडर भी और राइट रेडर भी, तो दोनों के पास चांसेस होंगे टैकल करने के। अब देखिए मेरे पास साढ़े छब्बीस क्रेडिट है, मुझे यहाँ से दो प्लेयर को लेने हैं। अब मैं चाह के भी अगर आशु सिंह को ले लेता हूँ तो मेरे पास बचते हैं साढ़े ग्यारह क्रेडिट। अब साढ़े ग्यारह क्रेडिट में अगर मुझे बंगाल का कोई प्लेयर मिल जाता खेलते हुए तो वैसा मैं आशु के साथ थोड़ा सा रिस्क एफर्ट इस मैच में जरूर कर लेता। अब मान लो कि आशीष कुमार सांगवान है, ये सब भी अगर खेलते तो मैं ये रिस्क एफर्ट कर लेता, लेकिन मेरे पास साढ़े ग्यारह क्रेडिट में कोई खेलने वाले प्लेयर नहीं है, तो मुझे मजबूरन यहाँ पे गुरदीप और रोहित तोमर में से किसी एक को लेना पड़ेगा। अगर गुरदीप को लेता हूँ फिर भी मेरे पास पंद्रह क्रेडिट बचता है, मैं यहाँ पे गिरीश मारुति को नहीं ले पाऊंगा। और दोस्तों अगर मैं गुरदीप को नहीं लेता हूँ, मैं रोहित तोमर को लेता हूँ, फिर भी मेरे पास साढ़े पंद्रह क्रेडिट है, मैं फिर भी उस कंडीशन में गिरीश मारुति एरना को नहीं ले पा रहा हूँ। जबकि मेरा कोशिश ज़रूर है कि गिरीश को अपनी टीम में लेके जाऊँ, लेकिन किसके जगह ये थोड़ा मेरे लिए अभी मुश्किल हो रहा है। बाकी देखेंगे स्टार्टिंग सेवन आने के बाद लिस्ट जो हमारे हमारे पास आएगा सब्स्टिट्यूट का, उसको देखने के बाद हम फाइनल अपना कॉल लेके चले जाएंगे। फिलहाल मैंने यहाँ पे वैभव गर्जे को लिया हुआ है और दोस्तों इसके बाद मेरे पास साढ़े बारह क्रेडिट है, मैं यहाँ पे जो है बालाजी डी को लेके जा सकता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये भी आपके लिए कल के मैच में ठीक ठाक पिक बन के सामने आ सकता है।
तो फिलहाल जो मेरा टीम बन रहा है, मैंने दोनों राइट कवर लेफ्ट कवर जो है बंगाल का लिया हुआ है। फिर सुमित, नितेश, मनिंदर सिंह, सुरेंद्र गिल, प्रदीप नरवाल, ये कुछ ऐसा मेरा टीम फिलहाल के लिए बन रहा है। बात करूँ कैप्टन बीसी को लेके, उससे पहले टीम प्रीव्यू देख लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे वैभव गर्जे, सुमित, नितेश, बालाजी डी, मनिंदर, सुरेंद्र और प्रदीप नरवाल। कैप्टन बीसी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये तीन अच्छे होंगे। इस तीन में से आप किसी भी दो को कैप्टन बीसी देके जा सकते हो। डिफेंडर में सुमित और आपके लिए नीतीश कुमार ठीक ठाक कैप्टन बीसी के पिक बन सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैंने जिसको कैप्टनसी दिया हुआ है उसका नाम है यहाँ से प्रदीप नरवाल, बीसी मैंने दिया मनिंदर सिंह को। बाकी दोस्तों अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदलाव होता है तो उसका अपडेट मैं आप लोग को टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।